हेलो दोस्तों, कैसा है आप सब लोग? दोस्तों, आज हम बनाएंगे सर्दी के बहुत ही स्पेशल पराठे, मेथी का पराठा। मेथी का पराठा बनाते हुए कई बार वह कड़वा बन जाता है, कई बार पराठे हमारे टेस्टी नहीं बनते। तो आज मैं आपको बहुत ही अलग और डिफरेंट रेसिपी पराठे की देने वाली हूँ। इसमें ना तो मेथी को उबालना है, ना ही चॉप करना है और बहुत ही सरल रेसिपी है। पराठे तो देख ही सकते हैं ना आप, कितने टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए बनाते हैं। दोस्तों, मेथी के पराठे बनाने के लिए आज हम इस्तेमाल करने वाले हैं हरा मेथी। मार्केट में हरा मेथी बहुत अच्छी वैरायटी का आया हुआ है। सर्दी है तो मेथी बहुत बढ़िया क्वालिटी का आता है। अब मेथी को साफ़ कैसे करना है आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से आपको मेथी को साफ़ करना है। ये ये जो डंडी है ना, यह यूज़ नहीं करनी है, सिर्फ पत्ते इस्तेमाल करनी है। दूसरा, आप मेथी के पत्ते देखिए कैसे हैं, छोटे छोटे हैं लेकिन थोड़े करली आपको दिखेंगे, थोड़े हैवी से दिखेंगे, ऐसे लेना। मार्केट में एक दूसरी मेथी आती है गोल गोल पत्तों वाली, थोड़े चौड़े उसके पत्ते होते हैं और वो थोड़ी लूज़ लूज़ दिखती है, वह नहीं लेनी है। उस मेथी में कंपैरेटिवली बहुत कम फ्लेवर्स होते हैं। ये जो मेथी मेरे हाथ में है इसमें फ्लेवर्स बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपका पराठा कड़वा बनता है तो वह इस वजह से बनता है कि जो डंडी मैंने निकाली है ना, आप वह भी इस्तेमाल करते हैं पराठा बनाने में। दूसरा, आप लोग मेथी को चॉप करके बहुत पहले रख देते हैं, जिसकी वजह से कसैलापन उसमें आता है और जब आप पराठे बनाते हैं ना तो वो कड़वे बनते हैं। अब मेरे प्रोसेस से बनाना पराठा बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा, गारंटी है। अब जो मेथी है दो प्रकार से आप इसे पराठा बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पर मेथी को ना तो उबालने वाला है और ना ही इसको चॉप करने वाला है। आपके कन्वीनियंट के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपको सीधा मेथी के पत्ते गेहूं के आटे में डालने से आटा नहीं गुथा जा रहा है तो आप चॉपिंग कर सकते हैं पत्तों की, लेकिन बिल्कुल बारीक चॉप नहीं करना है, थोड़ा मोटा मोटा ही चॉप करिएगा। और आपको सच बता दूँ तो चॉप मत कीजिए दोस्तों, एज it is पत्ते लेने हैं, डंडी निकालनी है और गेहूं के आटे में डाल देना। उसके बाद प्याज, हरी मिर्ची और लहसुन, इनको बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना। अगर आप खाता है तो, अगर आप नहीं खाता है तो बिना प्याज लहसुन के भी बना लेना, बहुत टेस्टी बनते हैं। अब दो कप गेहूं का आटा अगर आप लेते हैं ना पराठे बनाने के लिए, तो उसमें तीन टेबल स्पून बेसन डाल देना। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर बेसन से पराठों का आता है। अब इसमें कुछ मसाले डाल देना, जैसे कि जीरा one teaspoon, one fourth teaspoon हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर और नमक स्वाद के हिसाब से आप इसमें डालना। एक टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया डाल देना। नमक जितना खाते हैं ना उससे दो चुटकी ज़्यादा डालना और दो टेबल स्पून सरसों सरसों का तेल डाल देना। सरसों का तेल डालकर अच्छे से मिलाना। आप देख रहे हैं अभी पानी नहीं डाला है हमने। जितने भी सूखे मसाले हैं, मेथी है, गेहूँ के आटे से अच्छे से हाथों से प्रेशर डालकर इसको रगड़ लेना। उसके बाद जब सारी चीज़ें मिल जाएं तब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाना। आप गुनगुने पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं डो बनाने में। जब आप इस तरीके से पराठे बनाएंगे तो अगर आपके पराठे कड़वे बनते हैं ना तो बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। और जितने भी मसाले डाले हैं सारे मसाले डालना। इन मसालों से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सर्दियों में मेथी के पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं, लेकिन कई बार होता है ना कि पराठे कड़वे बन जाते हैं। अब मेरे प्रोसेस से बनाना दोस्तों, बहुत ही पसंद आएंगे आपको। इतने टेस्टी ये पराठे बनते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर्स है इनका। तो सारे मसाले ज़रूर डालना और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर बिल्कुल इस प्रकार से डो बनाना। डो ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि डो को हम थोड़ा रेस्ट भी कराएंगे तो हल्का सा लूज ही रेस्ट करने के बाद हो ही जाएगा। तो बिल्कुल ऐसा डो बनाना। देख रहे हैं ना आप कितना बढ़िया डो बनकर तैयार हुआ है। अब इसे 10 मिनट ढक के रख देना। 10 मिनट के बाद आप चेक करना, आपका डो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। 10 मिनट से ज़्यादा अगर आप इसे रेस्ट करा देंगे तो पराठे और भी टेस्टी बनेंगे। डो बहुत बढ़िया सेट हो गया है। हल्का सा तेल लगाकर इसको चिकना कर लेना। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप सरसों के तेल के अलावा जो भी तेल खाते हैं ना, वह तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। देसी घी में भी पराठे बना सकते हैं, बहुत बढ़िया बनते हैं। लेकिन पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ कि ये पराठे सरसों के तेल में बनाना, बिल्कुल ऐसा लगेगा आपको कि आप पकौड़े खा रहे हैं। इतने टेस्टी पराठे बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर पराठे को रोल करने के लिए थोड़ा सा आटा निकाल लेना और घर में जैसे पराठे बेलते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही बेल लेना। हल्का सा तेल अगर आप इसके बीच में लगाकर पराठे बेलेंगे तो पराठों की एक एक लेयर निकल के आएगी। पराठे बहुत खस्ता बनेंगे, क्रिस्पी बनेंगे। तो पराठों की शेप तो आप अपनी पसंद से दे लेना और इनको सेकने के लिए फ्लेम मीडियम रखना, लो नहीं रखनी है और ना ही हाई रखनी है। हाई फ्लेम पर अगर आप ये पराठे बना लेंगे तो पराठे सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। हमें यहाँ खस्ता और क्रिस्पी पराठे बनाने हैं। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे आपको चम्मच की मदद से दबा दबा कर पराठों को सेकना है। इस तरीके से जब पराठा बनाएंगे ना आप तो बहुत ही क्रिस्पी पराठे बनते हैं। इस टाइम पर इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है मेथी की, बहुत ही अमेजिंग। और ये जो पराठे हैं ना, फ्लेवर से भरे हुए हैं। इसमें जो भी मसाला आप चाहे ऐड कर सकते हैं, चाहे तो चाट मसाला भी डाल लेना और बस एक एक करके इस तरीके से पराठा बनाना। और देखा आपने, ना तो मेथी को उबाला है ना ही बिल्कुल फाइन चॉप करके लिया है। बस पत्तों को धोना और धोने के बाद एज it is ऊपर से तोड़ तोड़ के आटे में मिला लेना। और पराठे में इवनली मेथी गई है, ये भी देख सकते हैं आप। तो ज़रूरी नहीं है कि काट के या उबाल कर ही पराठे बनाए जाते हैं।
थोड़ी थोड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स अगर फॉलो करेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा। पराठों को बनाने के लिए कुछ भी इस्तेमाल करें आप, कोई भी तेल घी इस्तेमाल करें, लेकिन प्रोसेस यही फॉलो करना। हर एक पराठा आपका बहुत ही क्रिस्पी और लेयरदार बनकर तैयार होगा। ये पराठे गर्मा गर्म चाय के साथ खाना, दही के साथ खाना या फिर अचार के साथ इंजॉय करना आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो बस सारे पराठे एक एक करके जब तक लाल लाल स्पॉट ना पड़े ना, तब तक इन्हें सेक लेना मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए बिल्कुल इस प्रकार से। पराठों को बनाते हुए कुछ बातों का ध्यान आपको रखना है कि अगर पराठे कड़वे बनते हैं तो वो किस वजह से बनते हैं। पराठे कड़वे बनने की वजह यह होती है कि एक तो आप उनमें डंडियाँ इस्तेमाल कर लेते हैं। मेथी की जो डंडी होती है ना, हरी मेथी की, वह यूज़ नहीं करनी है दोस्तों। ये देखिए मैं पराठा कैसे बेल रही हूँ। पहले फ्लैट बेला है, फिर हल्का तेल लगाया है, फिर थोड़ा सूखा आटा डाल देना। वापस से दूसरी लेयर पे तेल लगाकर सूखा आटा डालकर फोल्ड करेंगे ना तो बहुत क्रिस्पी और लेयरदार पराठे बनते हैं। परतें जो निकलती हैं ना पराठों में, यह वह पराठे बनते हैं। तो बस सारे पराठे ऐसे ही बनाने हैं। तो हाँ, अगर पराठे कड़वे बनते हैं तो मेथी की डंडी यूज़ नहीं करनी है। दूसरा, मेथी को कभी भी चॉप करके नहीं रखना है। काट कर मेथी रखने से वह कड़वी हो जाती है, कड़वापन कसैलापन उसमें आ जाता है। दूसरा, वो गोल गोल पत्ते वाली जो मेथी होती है ना, वह यूज़ नहीं करनी है। छोटे पत्ते की मेथी इस्तेमाल करना। छोटे पत्ते की मेथी ना थोड़ी करली सी लगती है, थोड़ी हैवी सी लगती है दिखने में, वह यूज़ करना, उसमें बहुत फ्लेवर होता है। तो आपके पराठे फिर बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो बस सारे पराठे ऐसे सेक लेना। देखिए कितना टेस्टी पराठा लग रहा है। तो दोस्तों मेथी के जो पराठे हैं इन्हें थोड़ा पतला बेलना, आप ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। पतला बेलेंगे ना तो बहुत क्रिस्पी और परतदार पराठे बनकर तैयार होंगे। पराठों को दो दिन तक भी रखेंगे ना तो ऐसे ही रहेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये। तो मेथी के पराठे तो हर घर में बनते ही हैं। आप एक बार इस प्रोसेस को फॉलो करके बनाना, आपको ये पराठे बहुत टेस्टी लगेंगे। और अगर आपको हमारे पराठों की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर दे देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट में भी लिख के बता देना अगर ख़राब लगे हैं तो भी और अच्छे लगे हैं तो भी। धन्यवाद।